क्ल op दोस्तों यूफी बोट का सलेजब्स चल्ला आ है मेरे शर्त रायोट के सलेजस्मस में मेहित चल्ला ए है मैत में भारत भारती प्रकासन का महित है औरBlue एक्सरशाइज चल के यह हमारी 24 दोस्तों 24 भी परस्णावली आज हम इस्टार्ट करने जा रहे हैं और 24 भी परस्णावली में कोश्चन नंबर 6 से इस्टार्ट करेंगे 6 से पहले कि जो जितनी भी कोश्चन है दोस्तों वो सब ठ्रूटिकल हैं ठीके तो टॉपिक की सूरात होने से पहले आपको आना चाहूंगा कि आप मेरी चैनल पे नए हैं या अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे रेट करके सब्सक्राइब बटन पे किलिक कर ले और बैल आइकन की घंटी को भी प्रैस कर ले इससे क्या होगा कि जब भी मैं वीडियो को अपलोड ने रहाएं दोस्तों सब्सक्राइब करने का कोई भी चार्ज नहीं לगता है इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखे चलते हैं दोस्तों questions नंब्र हमारा six A ». नमबर है हमारा six question number six में हम सीकेंगे सामात्र माध्य से माध्य बिचलन निकालना और माध्यखा से माध्य बिचलन निकालना इसके बाद हम निकालतीघेंगे मानक बिचलन तोस्तो तीनों टॉपिक को बहुती सरलता पुर्वक solve करेंगे वीडियो को लाश्ट तक देखिए और वीडियो आपको परसंद आती है तो वीडियो को लाइक करिए अपने दोस्तों को share भी करिए देखिए question है हमारा संक्याई दी है 6 question में 4.6 ठीक है 4.6 5.7, 6.2, 6.7 7.2, 7.4 7.7, 8.5 9.8, 10.7 11.5 दोस्तों इन सब संक्याई को हमने जोड़ लिया इन संक्याई है इसको हम दिमान रख रहे हैं X इसको हम दिमान ले रहे हैं X तो दोस्तों इन संक्याई को सब को जोड़ लिया जोड़ के हमारा सिक्मा X थी बहल हुआई 85.5 2015-25 आपाच और सामानत्र माद से सबसे पहले निकालेंगे माद्द बिचलन तो सामानत्र माद का нитьर्मुला होता है डोस्तों यह न्याइस को ऑपर गव्लयू यह सल्ट ऐस ந का should तो दोस्तों एन की जगह हमने रख लिए ग्यारा सिक्मा एक्स की जगह रख लिए 85.8 दोस्तों 85.8 को जब हमने डिवाइड करा देखिए उपर दसमलब है एक अंग के बाद तो इस दसमलब को हटाने के लिए यहां लगा लेजिए दसमलब फिक है अब आप 11 से डिवाइड क विचलन तो समानतर माद बिचलन कैसे निकालते हैं अब दोस्तों हम देखिए समानतर माद बिचलन निकालेंगें अब यहां देखिए एक्स की तेखिए 4.7 चार कॉइंड 7 में से उड़ाय एंग का माइनस का इसे प्रकार 5.7 में से मिल जायगा 2.1 इसी प्रिकार से 6.2 में से गटाईए 7.8 तो आपको मिल जाएगा माइनस का 1.6 इसी प्रिकार 6.5 में से गटाईए 7.8 तो आपको मिल जाएगा माइनस का 1.3 तो दोस्तों यहां से यह कालम आ गया है ठीक है X में से सामान तर्मातिकी वैलू हम निकालते चलेगा तो दोस्तों हमें ये कालम मिल गया ठीक है अब इस कालम को हमने क्या काम करा हमने माइनस है इसे पिलस रूप में लिख लिया ये साइन लगा दिया ठीक है और D निकाल दिया इसे तो देखिए 3.2 है यह माइनस का यह प्लस रूप में हमने सभी कल लिया किस रूप में प्लस रूप में प्लस रूप करने के लिए यह आपको यह बिचलन डी है और डी के बाद यह साइन लगा दीजिए आप तो यह प्लस रूप में बहलू आ जाएगी ठीक है अब देखिए यह बिल्कुल बैसी उताल लिया हमने प्लस फॉं में उताल लिया देखिए तीन पॉंट दो तो प्लस के तीन पॉंट दो दो पॉंट है तो प्लस का और माइनस का एक पॉंट छे तो प्लस का ठीक है यह प्लस प्लस के सारे आ गए अब हमने सिक्मा ड को हमने जोन लिया तो इ बैलु आई है इसकी जो बैलु आई इसको हमने सब को जोड़ा तो जोडने पर हमें यह मिला 18.6 तो आठारा पॉट छे को हमने ऊपर रख लिया ठीक है और 11 11 टोटल हमारी यह संक्या है ठीक संक्या है इसी प्रिकार से एक प्वांट है यह अंत्यबाद यह तो इस पॉट नह है ठीक है इसी प्रिकार हम एक तो हमने फंडा यह निकाल लिया प्रिसमांतर मादन से माध्विचलन निकालना से ग संक्याह तो अन वराबर हमारा कितना हो ग्यारा आपकी है यह विसम संक्या, तो विसम शंक्या का फर्मूला होता है n plus 1 upon 2 बे पत का मान, तो n क्या है, n वराबर 11, तो n की जगे हमने रख दिया, 11 plus 1, to plus 1 upon 2, तो 11 और 12 बारा वटे, 2 दूसे डिबाट करा तो हमें मिला 6, यानि 6 का मतलब है छटमे पत का मान, तो छटम हमें व्मान資से कर दिए निखान निकालन गाले कि तरीका यह कर देंडा इस चारक है इस तो इस कालम को आपको बता दू यह हो गया डी स्कॉार क्या है डी स्कॉार यह 32-32 की गुणा करोगे तो 1024 और दो अंके बाद पॉंड लगा दू एक तीस की गुणा करोगे तो एक अंक बाद लग जागा यह को आग तो हमने सिखम बैलू है इसको हमने सब को जोड़ लिया तो यह मिल गया हुए च्छालिस पॉआंड02 च्छालिस पॉआंड02 डी आपका पुरा यहांसे निकल गया इसकाले कालम का हो गया यह डी स्कॉार ठीक है अब हमारा जो कोशन था वो हम यहां तक पहुच गये थे हमने निकाल ली थी मद्द का मद्द का आई थी साथ कौंट चार अब क्या करेंगे हम अब हम निकालेंगे देखिए हैटिंग हमारी यह पड़ गई मार्द का से मात इसी परकार 5.7 मेंसे हम गटाएंगे 7.4 तो मिल जाएगा माइनस का 1.7 इसी परकार 6.2 मेंसे गटाएंगे 7.4 तो मिल जाएगा आपको यह 1.2 6.5 मेंसे गटाएंगे 7.4 तो यह मिल जाएगा 0.9 7.2 मेंसे गटाएंगे 7.4 तो यह मिल जाएगा 0.2 0.2 यह वाला, 7.4 में से घटाएंगे, 7.4 तो यह मिल जागा यह, पुल मिलाके, यह वाली जो D निकल के आई है, वो आई है आपकी, कि आपने X में से, यह X है आपका, और X में से क्या घटा दिया, यह घटा दिया, तो आपके वाल यह कालम मिल गया, अग इसी कालम को माइनस स यह प्लस माइनस से हो गया, हम में इसको जोल लिए, जोलने के भाद dyeकह से माद विचलंग का वर्मूला होता है, सिकमा D बटे और भी वटे मीशलंग सिकमा D रादा तो 18, सब्सक्राइब तो हमारा मिला एक प्वांट शे तीन ठीक है अब दोस्तों माद्द बिचलन हम दोनों विद्धियों से निकाल लिया और माद्दका से अब इसमें निकल वारा था दूसरा पॉंट था मानक बिचलन अब यहां पर यहां रहेख लगएगा के आप दोस्तों सिक्मा डी स्कॉआर आएं आई यह 46.02 तो हमने 46.02 रख दिया और एन है आपका 11 टोटल संक्या कितनी है 11 दोस्तों जब हमने 11 से इसे डिवाइड किया तो 11 से डिवाइड करने के माद मिला अंडर रोड में 4.18 जब अंडर रोड में 4.18 का मान निकाला तो 2.04 दोस्तों किसी को अगर बर्ग मुल निखाला नह आपको क्या करना है भाग पल विदी से इधर से आप बना लेना जोड़ा ठीक है एक जोड़ा दो जोड़ा तो दो जोड़ा बर रहे हैं दोस्तों तो पहला भाग दोई में जाएगा दो दूनी 4 ठीक है यहां कुछ नहीं बचा तो यह रहो जागा आपका 18 18 हो गया फिर आ ज्यादा ना हो बल्कि कम रजा एक अंग के बाद पॉंट है तो पॉंट लगा लिए अठारा पूरा उत्रेगा नहीं क्योंकि यहां आप लगा यह जीरो अब यहां बाहर दोगे आप कि कितने से दोगे आप यहां डबल जीरो ताल देजिए जीरो देखे और यह हो जागा 404 404 की जब भाग दोगे 4 से तो यह हो जागा 4 1 4 0 4 4 16 ठीक है इस प्रिकार से दोस्तों ऐसे आकर कि आप बर्गमूल निकाल लेना तो यह आ जागा आपका जीरो दो पॉइंट जीरो चार दोस्तों इसका फाइनली एंसर मानक बिचलन फिलाल अगर आपको बर्गमूल में कोई प्रावलम आती है तो आप जाए हमारी मैत की और वीडियो पढ़ी है ट्रिकी मैत की और वीडियो पढ़ी है कमप्टीशन वाली वीडियो में जाएए पहां पर हमने ट्रेक से बर्गमूल और घ्रमूल को ट्रिक के माध्यम से इंकालना सखाया है तो अगर वीडियो आपको परसंद आती है तो वीडियो को शेर करिए और वीडियो को लाइक करिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्दवाद आप आजिन सोभो